अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कीजिएगा और फिर बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालू आप उसे देख सकें हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको बताने जा रही हूं हाउ टू इंसर्ट इलास्टिक इन बेट शीट उसकी कटिंग और स्टिचिंग बेट शीट का हमारा नापिस प्रकार है लेंथ ऑफ बेड 75 इंच विर्थ ऑफ बेड 72 इंच तो इसमें जो हम इलास्टिक इंसर्ट करेंग वो 90 इंच होगी टोटल पहले मैं इस पेपर पे इसकी ड्राफ्टिंग समझाती हूं आउटर साइड की डाइमेंशन हमारी बेड शीट की लेंथ और विर्थ है और इनर साइड जो बॉक्स है ये हमारी बेड की विर्थ और लेंथ है तो बेड शीट हमेशा बड़ी होती है तो जितना हमारी बेड की विर्थ और लेंथ है उससे एक्स्ट्रा जो लेंथ और विर्थ में बेड शीट का फैब्रिक होगा उस एक्स्ट्रा का हम हाफ दोनों साइड में छोड़ेंगे यनकी जैसे विर्थ हमारी ये हमारी 72 है तो अगर बेड शीट जितनी एक्स्ट्रा ह मालो 12 inch extra है तो हम 6 inch इदर और 6 inch इदर छोड़ देंगे इसी परकार length में भी हम length को निकाल करके जितने extra हमारी sheet का fabric आएगा उसे का half इदर हाफ इदर छोड़ देंगे तो हमारे पास ये points आ जाएंगे तो हम इन points को extend करेंगे दोनों side length में और width में उसके बाद जो ये हमारा box बनेगा outer side में इसके center में हमें एक line लगाएंगे और इस corner को इस corner से मिला करके ऐसे stitch कर देंगे फिर जो ये extra fabric होगा मालों ये stitching हमारी यहाँ पर center में आ जाएगी तो इस extra fabric को हम cut कर देंगे length और width का dimension लेने के बाद हमारा दोनों side जो है extra आता है 6 and a half inch तो हम ये ऐसे 6 and a half inch की इधर line और इधर से भी 6 and a half inch की इधर line लगा करके ऐसे एक box बना लेते हैं अब इसको right side में match करके ये हमारे point को इस point से इस परकार मिलाएंगे और ये line की हम ऐसे stitching कर देंगे और ऐसा हम चारो corners में करेंगे पहले रॉंग side में इस परकार stitch करने के बाद ये इस परकार right hand side में इस परकार दिखाई देगा अब हम ये जो हमने extra fabric है इसकी cutting करेंगे और यहां पर हम interlock करेंगे इस परकार हम चारो corners को कट कर लेंगे इंटर्लोग करने के बाद अब हम इस परकार double में ये elastic लेंगे ये थोड़ा ज्यादा stretchable होती है elastic और इसको firmly stitch कर लेंगे उसके बाद हम इस elastic को ऐसे रखेंगे और ऐसे single ही fold करके पूरी belt sheet में stitching दे रेंगे और ध्यान रहे stitching के दौरान हमारी ये elastic उसके बीच में ना आए ये elastic insert करना मैंने आपको पहले भी बता रखा है जैसे pajama extra में तो ये मैं stitch करने के बाद आपको इसकी एक पिक अपलोड कर दूँगी अगर आपको मेरी है वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करे अगर आप इस चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब करे नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको एक नए stitching या एक नए कटिंग आसान तरीके से समझाऊंगी धन्यवाद घ्जाओ धन्यवाद झाल झाल झाल